दिवाली पर ग्रीन पटाखों की बिक्री पर सुप्रीम कोट के फैसले के बाद दिल्ली के बाजारों में रॉनक लॉट आई लेकिन दुकानदार कोट के आदेश की शर्ते मानने को तैयार नहीं है। दुकानों में वही पटाखे सजे हैं जो हर साल आतिशवाजी में इस्तमाल किये जाते हैं। साथी ग्रीन पटाखों के बारे में और जानकारी जुटाए जा रही हैं जिसके बाद आगे की कर रवाए की जाएंrakी। साथी ग्रीन पटाखों के इस साल बाजार में आने की कम समभावना जताते हुए मॉझूदा पटाखों के फायदे भी गिना दिये। इसके बार दिवाली के बाद दिखाई नहीं देगा. वही बाजार में पताके खरीदे ने पहुंचे लोग धड़ले से पुराने पताकों की खरीदारी करते दीखें. पिछले साल तो पटाखों की बिग्री पर पूरी तरह रोक लगाए गई इसके बावजूद दिल्ली में जमकर आतिशवाजी हुई थी और प्रदूशन बेहत खतरनाक सतर तक पहुँच गया था यही बज़े रही कि सुप्रीम कोर्ट ने इस बार ग्रीन पटाखों का इस्तमाल करने का आदेश सुना है लेकिन ग्रीन पटाखों के वजूद को लेकर बहस शुरू होगी इस बीच नीरी यानि नैशनल इंवार्मेंटल इंजिनिरिंग रिसर्च इंस्ट्यूट ने कम प्र ग्रीन पटाखों को इस तरह बना जाता है कि जलने के बाद यह पाणी के कड बनाते हैं और यही पानी पटाखों के साथ निकलने वाले पार्टिकुलेड मैटर को सोक लेता है साथ ये पानी हवा में मौझूद सिल्फर डायॉकसाइड और नाइटरजन डायॉकसाइड जैसी जहरीली गैसों को भी कम करता है हाला कि ग्रीन पटाखे बनाने के फॉर्मिले पर अभी सरकार की तरफ से मंजूरी नहीं मिली क्योंकि बीजेपी एंपी चिंता मनी मालविये ने दिवाली समय दूसरे तिहारों पर पटाखे जलाने की समय सीमा को नहीं मानने का अलान किया बीजेपी एंपी ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले को हिंदू धर्म से जुड़ी परंपराओं में दखल अंदाजी करार दिया चिंता मनी मालविये के इस बयान पर कई घंटों तक चुप्पी साधने वाली बीजेपी के कुछ बड़े नेता भी उनके सपोर्ट में उतर आए पिछले साल सुप्रीम कोर्ट में तीन बच्चों ने पिटिशन दे कर पठागों की सेल पर रोक लगाने की मांग की थी जिस पर फैसला सुनाते हुए अदालत ने दिवाली पर राद आठ से दस बजे तक यानि सिर्फ दो घंटे के लिए ही पठा के पूर्णने की इजाज़त दिए यही वज़े रही कि इस फैसले को लेकर बीजेपी सांसत चिंतामणी मालविये के विवादित बयान पर सियासत भी शुरू हो गई जिसमें कॉंग्रेस ने कोर्ट के फैसले पर बीजेपी एंपी के रुख के बाहने उनकी पार्टी को ही घेर लिया आज आदत सी पड़ गई यह भाज़पा की सुप्रीम कोर्ट के अपमान और हो मानना की जह सालसत हो जह मंत्री हो जह भी रहेगा एंडिये में अलाइंस पार्टनर जेडियू ने भी पीजेपी एंपी चिंतामणी मालविये को पटाकों को जलाने को लेकर सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइन्स को मानने की सला दे दी समीधान की सपत लेकर लोकसभा और विधानसभा में पहुंचेवे लोग भी अगर समीधानिक संस्थाओं को इस तरह से अपमान करेंगे तो फिर बहुती दुर्भाग पुनिश्टी कादा जाए अलाकि इस नसीहत का असर अखिल भारतिये हिंदू महासभा के अध्यक स्वामी चक्रपाणी पर नहीं पड़ा अपने बायानों की वज़े से सुखियां बटोरने वाले स्वामी चक्रपाणी ने तो सुप्रीम कोर्ट के फैसले को हिंदू धर्म में दखल देने वाला बता दिया यूपी के बदायू में हुई एक सड़क हादिसे में दो महिलाओं की मौत के बाद नारास लोगों ने हाईवे जाम कर प्रदर्श्वन किया महां एक तेज रफ्तार ट्रक में बाइक सवार तीन लोगों को कुचल दिया जिसके बाद नारास लोगों ने बदायू मेरट हाइवे जाम कर प्रोटेस्ट किया प्रोटेस्ट के समय इन लोगों ने हाइवे पर बैनर जला दिया इतना ही नहीं इन लोगों ने बाइक सवार को टकर मारने बाले ट्रक में भी तोड़ फोड की हाईवे पर लोगों के हंगामे की रिपोर्ट मिलने के बाद भारी संख्या में पुलिस वहां पहुची और जाम खुलवाने की कोशिश की लेकिन पुलिस वालों को भी लोगों की गुस्ते का सामना करना पड़ा हंगामा बढ़ता देख SDM लोगों को समझाने के लिए पहुचे तीन घंटे बाद हंगामा का रहे लोग शांत हुए जिसके बाद पुलिस ने दोनों महिलाओं के शवों को कबजे में लेकर पोस्ट मॉर्टम के लिए भिटवाया साथ ही गंबी रूप से खायर बाइक सवार प्रेमपाल को इलाज के लिए जिला स्पताल में भरती करवा गया